हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग? वीडियो के थंबनेल से पता लग ही गया होगा आज का जो वीडियो है स्पेशली स्पेशली क्लास टेन के बाद वालों बच्चों के लिए है, मतलब जो प्लस टू के बाद क्या करना चाहते हैं, CA Course ज्वाइन करना चाहते हैं। जैसे कि आपको पता है हमारे CA Course में तीन स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप होता है CA Foundation, दूसरा सीए इंटरमीडिएट और तीसरा सीए फाइनल। ठीक है, अब बहुत सारे बच्चे ये जान के आप बहुत डर जाते हो कि सीए में Math है, या फिर बहुत सारे गलत आपको अफवाहें सुनाई देने को मिलती हैं, र्यूमर्स सुनाई देने को मिलती हैं मार्केट में कि सीए बहुत सीए में Math बहुत ज़रूरी है, Math के बिना सीए नहीं हो सकती। मतलब अगर आप सीए करना चाहते हो तो प्लस वन प्लस टू में Math लेना कंपलसरी है। मतलब अगर जब तक आप कॉमर्स में प्लस वन प्लस टू में Math नहीं लेते तो सीए नहीं कर सकते। बच्चों ये बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको यहाँ पर फैक्ट्स और प्रॉपर फिगर्स के साथ यहाँ पर प्रूफ करके दिखा दूंगा कि इस लेक्चर में कि बिना Math के भी plus one plus two plus two में अगर आपने Math नहीं भी लिया हुआ तब भी आप बड़े इजीली आप लोग सीए बन सकते हो। ठीक है बच्चों, मेरा नाम है ca sandeep arora और जो बच्चे इस Channel पे नए हैं Channel को Subscribe जरूर करिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, जिससे क्या है जो भी हम आगे इस तरीके की वीडियो बनाएं तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल मिले। तो बच्चों सबसे पहले हम बात करते हैं कि सीए में जैसे मैंने आपको बोला कुल मिला के तीन लेवल होते हैं, फाउंडेशन, इंटरमीडिएट और फाइनल। फाउंडेशन, इंटरमीडिएट और फाइनल। फाउंडेशन में चार पेपर होते हैं, ठीक है। फाउंडेशन में कुल मिला के चार पेपर होते हैं। वो चार पेपर का सबसे पहले मैं आपको नाम बताना चाहूंगा। फाउंडेशन में चार पेपर होते हैं। पहला पेपर है principles and practice of accounting, दूसरा पेपर है business law correspondence, business laws and business correspondence and reporting, ठीक है। तीसरा सब्जेक्ट हमारा जो होता है वो होता है business mathematics, logical reasoning and statistics. Paper number चार जो होता है business economics and business and commercial knowledge, that is BCK। ये कुल मिला के हमारे चार सब्जेक्ट होते हैं CA Foundation में। अब इन सभी सब्जेक्ट की जो वेटेज होती है वो होती है हंड्रेड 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 हंड्रेड, मतलब चारों पेपर सौ सौ नंबर के हैं, ईच फोर हंड्रेड वन हंड्रेड मार्क्स के हैं, तो चारों पेपर कितने के हो गए, चार सौ नंबर के। अब आपको साथ में मिनिमम मार्क्स दिखाई दे रहे होंगे कि हर सब्जेक्ट में आपको कम से कम कितने चाहिए, फोर्टी फोर्टी मार्क्स चाहिए, और कम से कम आपको ओवरऑल एग्रीगेट पास होना है कितना, टू हंड्रेड मार्क्स। फाउंडेशन में पास होने के लिए आपको टू हंड्रेड चाहिए, ठीक है। अब अगर बात करें इसमें हमारा Math का रोल कितना है, अब मैं स्पेसिफिकली बात करूंगा सिर्फ पेपर नंबर थ्री के बारे में, सिर्फ और सिर्फ मैं पेपर नंबर थ्री के बारे में आपके साथ बात करूंगा। पेपर नंबर थ्री जो है आपको दिखाई दे रहा होगा हमारा स्क्रीन पर, पहले नंबर पे बिजनेस मैथमेटिक्स है। अब ये बिजनेस मैथमेटिक्स कितने मार्क्स का है? बिजनेस मैथमेटिक्स बच्चों सिर्फ और सिर्फ फोर्टी मार्क्स का है। लॉजिकल रीजनिंग ट्वेंटी मार्क्स का है।
और स्टैटिस्टिक्स 40 मार्क्स का है। मतलब क्या हुआ, CA Foundation का कोर्स का टोटल जो बनता है वो 400 है। 400 में से सिर्फ 40 मार्क्स का मैथमेटिक्स है, ठीक है, 40 मार्क्स का मैथमेटिक्स है। मतलब अगर देखा जाए आपके पूरे Syllabus में 100% Syllabus में से सिर्फ 10% Syllabus मैथमेटिक्स का है, 90% Syllabus नॉन मैथमेटिक्स है, ठीक है। सबसे बड़ी बात। दूसरी बात, अब आपको यहां पर जो रिमेनिंग पोर्शन है वो कितने का हो गया, 60 मार्क्स का हो गया। रिमेनिंग पोर्शन आपका मैथ का पेपर नंबर 3 का, ना पेपर नंबर 1 में मैथ है, ना पेपर नंबर 2 में है, ना पेपर नंबर 4 में मैथ है, ठीक है। जिन बच्चों ने फोबिया एक क्रिएट किया होता है, बहुत ज़्यादा डर फैलाया होता है, CA foundation math, CA math, CA math, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। आगे आगे चलिए, इस वीडियो को पूरी या पूरा देखिएगा, कंप्लीट तक देखिएगा, आपको बिल्कुल जो आपके मन में डर था वो टोटली 100% खत्म हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो पेपर नंबर 3 में आपका बिजनेस मैथमेटिक्स है, कितने नंबर का है, 40 मार्क्स का। अब देखिए बिजनेस मैथमेटिक्स के अलावा बाकी पोर्शन कितना बचा, 60 मार्क्स का बचा। अब 60 मार्क्स में लॉजिकल रीजनिंग है और स्टैटिस्टिक्स है, ठीक है। अब बिजनेस मैथमेटिक्स की अगर बात करें, अब इसकी वेटेज किस तरीके से है, ठीक है। बिजनेस मैथमेटिक्स में जो वेटेज है बच्चों, ये आपकी सीए इंस्टीट्यूट की तरफ से, जो सीए इंस्टीट्यूट की वेबसाइट है वहां पर स्पेशली ये वेटेज डाली गई है, ठीक है। <coughs> और ये स्पेशली स्पेशली मैं आपको एग्जाम के साथ भी बता दूंगा कि जो अपडेटेड लेटेस्ट जो कुछ चेंजेस हुई हैं अभी लेटेस्ट कुछ ही दिन पहले, 2 दिन पहले ही आपका Syllabus में कुछ चैप्टर डिलीट हुए हैं, ठीक है। जो चैप्टर डिलीट होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं 40 नंबर में, उस 40 मार्क्स में किस तरीके से वेटेज है। पहले नंबर पे आपका चैप्टर जो है ratio, proportion, indices and logarithm. इसके साथ एक चैप्टर और है इक्वेशन एंड मैट्रिसेस। मैट्रिसेस बच्चों डिलीट हो गया है, मैट्रिसेस डिलीट हो गया Syllabus से, तो क्या बचा, रेशियो, प्रपोर्शन, इंडिसेस, लॉगरिथम। और दूसरे नंबर पे क्या है, इक्वेशन, ठीक है। इक्वेशन चैप्टर आपने 9th 10th standard तक देख रखा होगा जरूर, ठीक है। उसके बाद ratio, proportion, indices, logarithm, logarithm ये बहुत सिंपल है, ठीक है, मतलब एवरेज टाइप का है। ये बड़े आराम से, जिसको नॉन कॉमर्स मतलब प्लस वन प्लस टू में नहीं भी मैथ है, जीरो मैथ है, वो बिल्कुल नालायक थे, ठीक है। मान लीजिए जैसे मैं हूँ, मैं खुद मैथ बहुत वीक था अपने टाइम पे, ठीक है, फिर भी बड़े अच्छे नंबर से सीए बना मैं, ठीक है, सीएस भी बना। तो ऐसा कुछ नहीं है कि मैथ की यहाँ पे कंपल्शन है। दूसरे की अगर बात करें 20 टू 30% का मतलब किस चीज़ का, 20 से 30% है, ये 40 नंबर का 20 से 30%। अगर आप मतलब मान के चलिए मिनिमम कितना आता है, 40 का 20% कितना होता है, 8, और मैक्सिमम कितना 12, 8 से 12 नंबर का आपकी वेटेज इस चैप्टर में बनती है। उस दूसरे नंबर पे अगर मैं बात करूं तो इसके साथ इक्वेशन के साथ लीनियर इनइक्वालिटी भी है, छोटा सा चैप्टर है, ये भी 10 पेजों का गिनती का है, ये लीनियर इनइक्वालिटी। उसके बाद 30 टू 40% जो वेटेज है वो सिर्फ और सिर्फ किसकी है, time value of money. Time value of money आप बच्चों इंटरमीडिएट फाइनल, ये एक्चुअल में मैथमेटिक्स नहीं है, ये फाइनेंस है। ये time value of money mathematics का नहीं है, ये एक्चुअल में फाइनेंस का चैप्टर है, ठीक है ना। जब आप इसको करोगे तो आपको वाकई पता लगेगा यार इसमें मैथ का कोई अलजेब्रा वगैरह ये वो था ही नहीं, है ही नहीं। ये तो सिर्फ हमारी फाइनेंस की यहाँ पर नॉलेज और एक्सपीरियंस के लिए है, ठीक है ना। मतलब ऐसे ही बनाया हुआ है। अगर सब अब थर्टी से फोर्टी परसेंट, थर्टी से फोर्टी परसेंट ये मान के चलिए, ये सब्जेक्ट, ये चैप्टर आपको सीए फाइनल तक काम आने वाला है, सीए फाइनल तक, ठीक है जी। टाइम वैल्यू ऑफ मनी, इसमें क्या है, सिंपल इंटरेस्ट कैसे निकालते हैं, कंपाउंड इंटरेस्ट कैसे निकालते हैं, ठीक है, फ्यूचर वैल्यू कैसे निकालते हैं, एनुइटी वैल्यू कैसे निकालते हैं, effective rate of interest, present value, future value, ये सब चीज़ें आपको इंटरमीडिएट में भी देखने को मिलने वाली हैं। ये एक्चुअल में मैथमेटिक्स नहीं है, बिल्कुल नहीं है, मैं हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ, क्योंकि मैथ में मैं खुद, क्योंकि हमारे KCC tutorials में मैथ्स जो है वो मैं नहीं करवाता, ना ही ca jagdeep arora सर करवाते हैं, ठीक है, दूसरे प्रोफेसर नेहा अरोड़ा मैम है वो करवाते हैं, ठीक है। इसलिए मैं आपको क्लियरली बोलता हूँ, मैं सी ए सी एस होने के बावजूद भी बिल्कुल मैथ में जीरो हूँ, ठीक है, बिल्कुल ही नहीं आता मुझे मैथ, ठीक है, फिर भी मैं सीए हूँ, आपके सामने हूँ, ठीक है ना। तो रीज़न क्या है, मैथमेटिक्स का इतना बड़ा रोल नहीं है, नहीं है बच्चों, समझिए जरा, ठीक है ना। अगर बाकी अगर हम बात करें इसके अलावा टाइम वैल्यू ऑफ मनी थर्टी से फोर्टी परसेंट, मतलब कम से कम चालीस का थर्टी परसेंट कितना होता है, बारह, बारह नंबर का कम से कम आएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सोलह नंबर का आ सकता है, ठीक है। उसके बाद अगर लास्ट हम बात करें परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, ये भी, इसमें भी मैथमेटिक्स नहीं है, ठीक है। कितने नंबर का है, थर्टी से फिफ्टी परसेंट तक, चालीस का तीस परसेंट कितना हो गया, बारह, बारह से कितने नंबर तक, बीस नंबर तक जा सकता है, मतलब पंद्रह नंबर का तो बारह से पंद्रह तो आता ही है, ठीक है। इसमें क्या क्या है, परमुटेशन कॉम्बिनेशन है, सीक्वेंस एंड सीरीज है, सेट रिलेशन फंक्शन है, और डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन, ठीक है। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट चैप्टर मैं कह सकता हूँ, हाँ, इस Syllabus का ये दो chapter, set relation and function और डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन, ये फिर भी चैप्टर हैं, ये दो तीन चैप्टर, मतलब आप कह सकते हो कि चालीस में से बीस नंबर का मैथमेटिक्स नहीं है, ठीक है, मतलब इतना डिफिकल्ट नहीं है, सिर्फ बीस, पंद्रह से बीस नंबर का होता है जो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर हमने सौ नंबर थोड़ी ना लेने हैं, ठीक है ना, पूरे सौ नंबर के पेपर में सौ नंबर थोड़ी ना लेने हैं, तो मतलब और आगे अगले मैं बात करूँ, नेक्स्ट स्टेप की बात करूँ, इंटरमीडिएट और फाइनल, इंटरमीडिएट और फाइनल में इंटरमीडिएट में भी आठ सब्जेक्ट है, फाइनल में भी आठ सब्जेक्ट है, कहीं पर भी किसी तरीके का कोई मैथ नहीं है, मैथ के रिलेटेड कोई सब्जेक्ट ही नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ, आप लोग वैसे ही डरी जा रहे थे कि हाँ सीए में मैथ है, क्योंकि स्कूल के टीचर जो है, माफ़ करिएगा, बहुत सारे हम लोग अपने स्टूडेंट से सुनते हैं कि वो मैथ के बिना कॉमर्स नहीं होती, मैथ के बिना कॉमर्स नहीं होती, ठीक है ना, तो आप मैथ में इंटेलिजेंट होने चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है बच्चों। मैथ के लिए तो ऐसे ही फो-, फोबिया क्रिएट किया हुआ है, हवा क्रिएट किया हुआ है। बिना मैथ के भी आप सीए बन सकते हो, बड़े ही आराम से शानदार सीए बन सकते हो, ठीक है बच्चों।
तो उम्मीद करता हूँ आपका डाउट क्लियर होगा, ठीक है। अगर इसके अलावा आपको किसी तरीके का कोई डाउट है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में जाके बच्चों पूछ सकते हो, ठीक है। अगर आप हमारी वीडियो लेक्चर बाय करना चाहते हैं CA Foundation की, इंटरमीडिएट की, ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, प्लस नंबर भी दिया गया है। आप अगर क्लासेस बाय करना चाहते हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस चाहे लाइव क्लासेस आप ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करके व्हाट्सएप करके पूछ सकते हो, ठीक है। लाइव क्लासेस हमारे डेली बेसिस पर चलती हैं, सेवन डेज इन ए वीक चलती हैं, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए इतना ही, thank you, good bye. Video पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, थैंक यू.